नमेशकार दोस्तों आप सभी का स्वाक्तरिंग के जुकेशन में और इंडियन आर्मी अगनी वीर वर्ती का इंतियार कर रहे युबाओं के लिए बहुत बड़ी खुशकवरी की बात है कि इंडियन आर्मी अगनी वीर वर्ती का नोटिफकेशन जारी हो चुका है अगनी वी ARO Merit UP के जो अंडराने वाला एक ARO है ARO Merit के बारे में बहुत सारी जानकारी है अपडेट्स हैं बहुत सारी डिस्क्स करेंगे और ARO Merit की बरती के बारे में जानेंगे सबसे पहले हम देख लेते हैं कि फोर्म कब से लेकर कब तक बरे जाएंगे तो 13 फर्वरी से लेकर 22 मार्च तक ये फोर्म रहे जाएंगे तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंट तक जरूर देखें अगर आप किसी भी पार्ट को मिस करते हैं इस वीडियो के तो आप बहुत सारी जानकारी हैं को मिस कर देंगे जिनका खम्याजा आपको आगे चलकर बरती में देखने को मिल सकता है अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंट तक देख लेंगे तो आपको आगे चलकर इस बरती में कोई भी समस्या नहीं आने वाली क्योंकि आज आपके जितने भी मन में प्रेशन है उन सब का अंसर मिलने वाला है चाहिए बो किसी भी प्रकार के प्रेशन हो फीजिकल से लेकर हो एक्जाम से लेकर हो किसी डाकुमेंट से लेकर हो हाइड से लेकर हो चैट से लेकर हो जितने भी पॉइंट है बरती से लेकर वो सारे clear होने वाले हैं बस आप इस वीडियो को शुरू से ले करें जरूर देखें तो जो फॉर्म है वो 13 फरबरी से बरे जाएंगे 22 मार्थ तक ये फॉर्म बरे जाएंगे 22 अपराईल को आपका अग्जाम होने जाने वाले तेरा फरबरी से आपके फोर्म बरने शुरू हो जाएंगे 22 मार्थ तक ये फोर्म बरे जाएंगे 22 अप्रायल को आपका अगजाम होने जा रहा है तो सबसे पहले हम अलीजिविल्टी क्राइटेरिय को देखते हैं मीज की अगनिविर जेडी के लिए लिजिविल्टी क्राइटेरिय में अगर हम एजुकेशन की बात करें कि कौन कौन अप्लाई कर सकता है क्या एजुकेशन क्वालिफकेशन होनी चाहिए अगनिविर जेडी के लिए अप्लाई करने के लिए complete इस वीडियो को जुरूर देखें बहुत सारी नई information मिलने वाली हैं जिनकी जानकारी आपको पहले से नहीं थी और अगर आप इस वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं तो बहुत सारा खमयाजा आपको बुकतना पड़ सकता है अगनी वीर बरती को लेकर तो अगनी वीर जीडि की हम बात करें तो class 10th में 45% आपके जो aggregate marks होने चाहिए और each subject में आपके 33% होने चाहिए में इसकी अगनी वीर जीडि के लिए अगर आप apply करना चाहते हैं तो दसमी में आपके aggregate 45% marks होने चाहिए और हर subject में कम से कम 33% marks होने चाहिए age limit की बात करें तो 17 साल से 21 साल तक age limit होनी चाहिए अगर आप अगनी वीर जीडि के लिए apply करना चाहते हैं और उसके बाद हम बात करें अगनी वीर टेकनिकल के लिए अगनी वीर टेकनिकल के लिए जो qualification है उसको 3 part में divide कर दिया गया means कि अगर आपके पास ये है तो ठीक है अगर आपके पास ये qualification है तो ये होनी चाहिए अगर आपके पास ये नहीं है तो आपके पास ये होनी चाहिए means कि हम इस वीडियो में हम तीनों qualification हो को discuss करेंगे बार्मी अगनी वीर टेकनिकल के लिए apply करने के लिए आप बार्मी पास होने चाहिए और बार्मी पास आप साइस के साथ होने चाहिए में इसकी आपके पास जो सब्जेक्ट होने चाहिए वो फजिक्स, कमेश्ट्री, मैथ और इंगलिस होने चाहिए और कम से कम 50% मार्क्स एग्रिगेट होने चाहिए में इसकी पूरी बार्मी में आपके पास 50% अंक होने चाहिए उसके बाद हर सब्जेक्ट में कम से कम 40% अंक होने चाहिए जितने भी आपके पास बार्मी में सब्जेक्ट है उसमें कम से कम 40% अंक हर सब्जेक्ट में होने चाहिए A.S. Limit वो ही है 17 साल से 21 साल अगर आपके पास अगनी वी टेक्निकल के लिए उपरली क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपके पास दूसरी क्वालिफिकेशन होने चाहिए बारमी पास होने चाहिए आप और बारमी में आपके पास Science, Physics, Chemistry, Math, English होनी चाहिए बट आपके 50% जा 40% वाली शर्त आप पूरी नहीं करते तो आपके पास एक साल का ITI डिपलोमा होना चाहिए अगर आपके पास एक साल का ITI डिपलोमा है और आप बार्मी पासो साइंस से फिलिक्स कुलिक्ट्री मैथ है आपके पास और अंकों की कोई शर्त नहीं है फिर आपके पास ITI डिपलोमा होना चाहिए चाहिए आपके 33% को तब भी आप अपलाई कर सकते हैं अगरे भी टेक्निकल के लिए अगर आपके पास ITI डिपलोमा है अगर आपके पास नई ITI डिपलोमा तो आपके पास 50% aggregate marks होने चाहिए 40% जो e-subject में होने चाहिए with science आपकी बार्मी पास होने चाहिए physics military math आपके पास होना चाहिए अब हम बात करते हैं तीसरी qualification की अगर आपके पास ये भी नहीं है ये भी नहीं है में इसकी आप आपके पास बार्मी में आपके पास बार्मी में science नहीं है आपके पास बार्मी में non-medical नहीं है तब भी आप आर्मी टेकनिकल की बरती देख सकते हैं अगर आपके पास बार्मी में non-medical नहीं है अगर आपने बार्मी कलास science से पास नहीं की है तब भी आप जो इसकी है जो बरती देख सकते हैं आर्मी टेकनिकल की ये बहुत कम अभी आर्थियों को पता होगा बस आपने दसमी पास की होनी चाहिए और कम से कम 50 परतीशत एग्रिगेट माक्स होने चाहिए और 40 परतीशत एग्रिशत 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 का डुपलोमा है और दसमी पास है बार्मी आपने नोन मेडिकल से नहीं की आपने अर्ट से की है जा नहीं की तब भी आप आर्मी टेकनिकल की बर्ती देख सकते हैं और ऐसी हम और बहुत सारी चीजों को डिसकस करेंगे बस आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक इसकी ओफिस असिस्टेंट ठीक है श्टोर की पर टेकनिकल कलरक इसी नाम से जाना जाता है तो अगर आप कलरक की बरती देखना चाहते हैं कलरक की बरती के लिए अपलाई करना चाहते हैं तो आपने बार्मी पास आपका होना जरूरी है बार्मी पास होने चाहिए आप और और आपके टोटल साथ प्रतिशत अंक होने चाहिए एग्रिगेट भार्मी में साथ प्रतिशत अंक होने चाहिए एग्रिगेट आपने भार्मी किसी भी ट्रेड से किसी भी स्ट्रीम से की हो चाहे वो आर्ट से हो, चाहे वो कुमर्ज से हो, चाहे वो साइंस से हो, में इसकी नोन मेडिकल, मेडिकल जा आर्ट से हो आपके पास बस 60 परिस्टीशत अंक होने चाहिए, 50% आपके जो इस सब्जेक्ट में होने चाहिए और सड़े सतरा साल से लेकर 21 साल तक की उम्र होनी चाहिए ठीक है अगर हम बात करें जो अगनीवीर ट्रेड्समेन 10th पास के लिए तो 10 पास होनी चाहिए simple simple आपकी 10th पास होनी चाहिए सड़े सतरा साल से 21 साल की उम्र होनी चाहिए अगर हम अगनी भी tradesman 8th pass की बात करें तो आपकी 8th pass होनी चाहिए और 17 साल से 21 साल उमर होनी चाहिए बस अगर हम बात करें आगे चलकर bed की height की यह 2024 की नए notification के rule है बहुत सारी changes भी हुई है आगे चलकर हम उन changes को भी देखेंगे तो इस वीडियो को शुरू से लेकर रहने तक जरूर देखें इस वीडियो को skip ना करें तो height की बात करें क्यूंकि आपके 2-3 minutes इस वीडियो को देने पे आप बहुत सारा फायदा हो सकता है आपका means कि आपको जो आगे चलकर आप बरती में जो खम्याजे देखेंगे वो नहीं बुक्तने पड़ेंगे अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर रहने तक देखे लेते हैं अगर हम height की बात करें तो अगनी वीडि के लिए जो height है वो 170 cm है अगनी वीर technical के लिए जो height है वो 170 cm है अगनी वीर office assistant store की प्रकलर के लिए जो height है वो 162 cm है अगनी वीर tradesman 10th class के लिए जो height है वो 170 cm है अगनी वीर tradesman 8th class के लिए जो height है वो 170 cm है अगर हम chest की बात करें तो 77 cm आपकी chest होनी चाहिए 77 cm की chest होनी चाहिए plus 5 cm का flap होना जुरूरी है plus 5 cm का flap होना चाहिए 77 cm की chest ठीक है height आपको clear हो चुकी है अगनी भी जीडी के लिए 170 cm, अगनी भी टेक्निकल के लिए 170 cm, अगनी भी office assistant के लिए 162 cm, अगनी भी tradesman 10 मी पास के लिए 170 cm, अगनी भी trades पास, आठमी पास के लिए 170 cm होनी चाहिए chest आपकी 77 cm होनी चाहिए 77 cm आपकी chest होनी चाहिए plus उसमें आप add कर लीजिए 5 cm का flap, में इसकी flap के साथ 5 cm और होनी चाहिए में इसकी 82 cm होनी चाहिए complete देखिए इस वीडियो को बहुत सारी interesting collecting जो चीज़े हैं वो मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ जिन जो नए चेंज़े सुए हैं 2024 की अगनी बीरबती में वो आगे की slide में दिये गए हैं अगर हम salary की बात करें तो पहले साल आपको हर मीने 30,000 पे मिलेंगे ठीक है 21,000 पे आपको in hand मिलेंगे और 9,000 पे आपके जमा होंगे 9,000 ही सरकार जमा करेगी means की पहले साल आपको salary 30,000 पे मिलेगी जिसमें से 21,000 पे in hand means की आपके account में कितने रपे आएंगे पहले साल 21,000 पे आपके 9,000 पे जमा हो जाएंगे उसमें 9,000 सरकार जोड़ देगी means की आपके 18,000 पे मिना आपके जमा होंगे ठीक है दूसरे साल की बात करें तो आपकी salary हो जाएगी 33,000 पे और आपको मिलेंगे 23,100 पे और जिसमें 99,000 means की 9,900 पे आप जमा करेंगे 9,900 पे सरकार जमा करेंगी और आपको नगद कितने मिलेंगे आपके account में कितने रपे आएंगे वो आएंगे 23,100 पे मैं साल दूसरे की बात कर रहा हूँ साल तीसरे में तीसरे साल आपकी जो salary हो जाएगी वो 36,500 पे हो जाएगी और आपको जो in hand मिलेगी जो आपके account में salary आएगी in hand salary net pay salary होगी आपकी बो 25,500 पे होगी और आपके जमा होंगे 10,950 पे और सरकार उसमें जमा करेगी 10,950 पे अगर हम बात करें चोथे साल की तो जो आपकी salary होगी वो 40,000 पे और आप जमा करेंगे आपको नगद मिलेंगे in hand मिलेंगे 28,000 पे और आप जमा करेंगे 12,000 पे सरकार जमा करेंगे 12,000 पे तो ऐसे करते हुए चार साल में आपने जमा किये 5,2,000 पे सरकार ने जमा किये 5,2,000 पे तो आपको जो कुल पैसे मिलेंगे चार साल के बाद बोद मिलेंगे 10,4,000 पे ठीक है उसके बाद हम बात करें यह सबसे important चीज़ है जो army की बरती है वो दो phase में बांटी गई है कितने phase में बांटी गई है दो phase में phase 1 और phase 2 यहां पर हम बात कर रहे हैं phase 1 की phase 1 में आपका online cc cee होगा means की online combined entrance exam होगा और इसके लिए सबसे पहला आपका अगर हम बहुत सारे बच्चों का question है कि सर पहले exam होगा चांप पहले आपका physical होगा तो मैं clear बता देना चाता हूँ पहले exam होगा फिर physical होगा और अगर बहुत सारे candidate जो clerk की बरती के लिए apply करना चाहते हैं वो पुछेंगे सर पहले ताइपिंग टेस्ट होगी जाँ physical होगा जाँ exam होगा पहले आपका exam होगा फिर आपका typing टेस्ट होगा फिर physical होगा अगर आप typing test clear करते हैं तब physical जाकर होगा जिन आप हम बात करें इसकी इकसाम की बात करें आपने एक सही पर टिक लगा होना है और उसके बाद हम बात करें negative marking की हाँ इस exam में negative marking भी होगी 0.25 marks मींस की 1.25 marks आपके कट जाएंगी अगर आप किसी प्रशन को गल्द करते हैं मींस की आपने 4 प्रशन गल्द कर दिये तो आपका एक सही अंक जो है गो कट जाएगा negative marking है अब हम बात करते हैं color के लिए जो color कवरती के लिए apply करना चाहते हैं उनके लिए typing test होगा typing test में क्या है कि 30 सब्द होंगे English के जो आपने प्रती जो WPM होगा वो 30 word प्रती मिंट होगा मींस की आपने English के 30 word type करने है कितने में एक मिंट में एक मिंट में तीश word जो हैं आपने type करने हैं उसके बाद हम बात करें phase 2 की phase 1 के बारे में मैंने बताया कि आपका exam होगा phase 2 में आपका physical होगा phase 2 में आपका physical होगा और physical होगा जिस ARO में आपने apply किया है जिस ARO के through आप बरती देखना जाते है उसमें आपका physical होगा अब बात करेंगे कि physical के लिए कौन कौन बलाई जाएंगे physical के लिए 5 से 7 गुना candidates हैं जो भी as per policy आप बलाई जाएंगे means की मालो 20,000 post हैं ठीक है तो 1,40,000 के आपका candidate को जो है short list किया जाएगा means की merit में डाला जाएगा means की मैं example के तौर पे मान रहा हूँ अगर 20,000 post है ठीक है तो 7 गुना बलाते हैं तो 20,000 का 7 गुना कितना हुआ 1,40,000 पे 1,40,000 के अड़ेट हुए तो 1,40,000 के अड़ेट को बला जाएगा अब यह देखने वाली बात होगी कि 5 गुना बलाते हैं 7 गुना बलाते हैं 2 गुना बलाते हैं 3 गुना बलाते हैं physical के लिए आप मानंके चलिए 5 से 7 गुना पका बलाएंगे और यह समय की बात होगी और सबसे important बात है कि website कुनची है जहांसे हम phase 2 का recruitment process है बो download करेंगे अगर आपका phase 1 clear हो जाता है तो join indian army जो मैंने highlight की है joinindian army.nic.in पे जाकि आप अपनी halt ले सकते हैं physical 2 की अब हम बात करते हैं physical कैसा होगा तो physical दो group में बाट दिया है ने group 1 में अगर आप 5.30 सेकंड में रेस लगा लेते हैं तो आपको कुल 60 हंक मिलेंगे अगर आप 5.30 सेकंड के अंदर रेस लगा लेते हैं तो 60 हंक मिलेंगे अगर आप 10 pull up लगा लेते हैं तो 40 हंक मिलेंगे. अगर आपकी रेस 5.30 से लेकर 5.45 सेकंट तक लगती है तो आपको 48 मार्क्स मिलेंगे जो pull up हैं अगर आप वो 9 लगा पाते हैं तो 33 मार्क्स मिलेंगे अगर आप pull up 8 लगाते हैं तो आपको 27 मार्क्स मिलेंगे अगर आप pull up जो 7 लगाते हैं तो 21 मार्क्स मिलेंगे ठीक है ये सारी बातें clear हो चुकी है मेरे साब से pull up के marks हैं 10 pull up के 40 marks 9 pull up के 33 marks 8 pull up के 27 marks 7 pull up के 21 marks 6 pull up के 16 marks और 9 feet की ditch होगी जो आपने qualify करनी है जिग जग बॉल होगी जो आपने qualify करनी है ठीक है अगर ये कर लेते हैं तो आपका physical clear हो जाएगा उसके बाद हम बात करें सबसे important चीज़ जो मैं आपको बताना चाहरा था वो ये है कि अगर आप अगनी वीर बरती की त्यारी करना चाहते हैं अगर आप अगनी वीर बरती को लेकर serious हैं अगर आपका सपना है कि आपने अगनी वीर की बरती लेनी ही है आपने जौब लेनी ही है तो सबसे important हो जाता है आपका notes पढ़ना exam clear करना बहुत जरूरी है क्योंकि पहले exam होगा फिर physical होगा अगर आप exam ही नहीं clear कर पाए तो physical नहीं होगा अगर आप exam clear करना चाते हैं तो आप notes ले सकते हैं notes मैं आपको क्या करना है यहाँ पे exam brass Ip number पे बेज रहे है इस पे आपने message लिखने है अपने exam means की exam में आपने लिखने है लुखना है GDP मालो आप ज़ी के लिए apply करना चाते हैं तो GDP लिख देना आप clerk के लिए apply करना चाते हैं तो यहाँ पे clerk लिख देना ठीक है अगर आप technical के लिए apply करना चाहते हैं तो technical लिख देना और subject, जिस subject के चाहिए आपको math का चाहिए जी की चाहिए, आपको hindi चाहिए, english चाहिए जो भी subject चाहिए आपने buts app पे message, इस number पे message करना है पहले लिखना है exam, exam का नाम उसके वाद subject लिखना है कि subject के चाहिए, जो आपको सारे subject के चाहिए तो आप लिख देना, message कर देना मैं आपको तुरंत PDF send कर दूँगा ठीक है, आपको मैं within mint में आपको PDF send कर दूँगा बस आपने क्या करना है, इस buts app number पे मुझे message करना है, message में क्या लिखना है अग्जाम लिखना है, आपका gd है, clerk है, technical है, tradesman है जो भी आपका अग्जाम है, subject, कि subject के आपको notes चाहिए ये notes का आपको फाइदा ये होगा कि आप बार बार revision लगा सकते है और exam में आप देखना कितना अच्छा परदर्शन करोगी अगर आप ये notes यहां से मुझे message करके आप ये notes ले लेंगे इस वरसेफर नमबर पर आपने message करना है exam का नाम लिखना है, subject लिखना है तो आप मुझे message करें और आप notes ले सकते हैं आज की उडियों बचितना है, धन्यवाद दोस्तो